तो hello friend, welcome back to my channel. दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं samsung Galaxy में कैसे आप google assistant को यूज़ कर पाएंगे, या बोल सकते हैं कि samsung Galaxy में कैसे आप google assistant को एक्टिवेट कर पाएंगे। तो ये दोनों चीज़ों के सवाल के मैं आज आपको क्वेश्चन के आंसर देने वाला हूँ, कैसे आप उसको यूज़ या एक्टिवेट कर पाएंगे और एक्चुअल में क्या क्या आप उसके साथ कर सकते हैं। दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई जिसमें मैंने बताया था samsung के मोबाइल में अच्छे तरीके से आप स्क्रीनशॉट कैसे ले पाएंगे। तो उसमें एक तरीका मैंने ये भी बताया था कि आप google assistant का यूज़ करके वहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो कि बहुत ही ईजी मेथड था। अगर आपने वो वीडियो देखी है नहीं है तो अभी तक उसका लिंक मैं दे दूंगा आई बटन में, चाहे तो आप वहाँ देख सकते हैं। दोस्तों वहाँ मैंने बताया था कैसे आप google assistant के थ्रू कैसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो दोस्तों कुछ लोगों ने मुझसे वहाँ पूछा था कैसे आपने google assistant को कॉन्फ़िगर करा और कैसे आपने उसको यूज़ करा। तो आज की वीडियो में मैं दोस्तों मैं पहले बताने वाला हूँ कैसे आप अपनी वॉइस को वहाँ पर google assistant में इनेबल या बोल सकते हैं रजिस्टर कर पाएंगे अपनी वॉइस को, जिस जैसे कि मैं अपनी वॉइस के थ्रू कमांड देके उसको यूज़ कर पाऊँगा google assistant को। आपने देखा होगा उस वीडियो में मैंने बताया था कि है गूगल करके मैंने बोला तो एक पॉपअप आया और उसके बाद मैंने उससे बोला टेक अ स्क्रीनशॉट, तो वहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लिया गया। तो यहाँ पर मैं बताऊँगा कैसे आप अपनी वॉइस को वहाँ पर रजिस्टर कर पाएंगे या बोल सकते हैं इनेबल कर पाएंगे और कैसे वॉइस को यूज़ कमांड देके आप उसको यूज़ कर पाएंगे और क्या क्या आप उससे कर सकते हैं। दोस्तों हर एक चीज़ बताने वाला हूं दोस्तों, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया था आपको कैसे उसको रजिस्टर करना और कैसे उसको यूज़ कर पाएंगे दोस्तों। तो सबसे पहले आपको रजिस्टर करना बताया था, और रजिस्टर करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है अपनी गूगल की ऐप में। तो ये आपको गूगल की ऐप में फ्रंट में ही मिल जाता है, कहीं भी आपको ये मिल जाएगा। आपको उस पर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको जाना है यहाँ मोर पे। जैसे ही आप मोर पे जाएंगे तो यहाँ पर आपका ऐसा टगल खुल जाएगा या बोल सकते हैं एक सेटिंग खुल जाएगी। यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन में, आपको दिख रहा होगा ये सेटिंग वाला जो ऑप्शन है, आपको उस पर जाना है। सेटिंग पर जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है google assistant पे, या चाहे तो आप वॉइस पे भी जा सकते हैं। तो आप दोनों में से कहीं भी जा सकते हैं। आपने जाना है google assistant पे। google assistant पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ वॉइस मैच का ऑप्शन जो दिख रहा होगा आपको उसमें जाना है वॉइस मैच वाले ऑप्शन पे। एंड यहाँ पर आपको जाना है this phone, आपको सबसे ऊपर दिख रहा होगा this phone है गूगल जो वह है वो इनेबल नहीं है, आपको दिख रहा होगा ऑफ है। तो आपको करना है इसको इनेबल। तो इस इनेबल करने के लिए आपको उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे बोलेगा इनेबल करने के लिए आपको अपनी वॉइस यहाँ पर देना होगा। तो वॉइस देने के लिए आपने देखा होगा यहाँ लिखा भी हुआ है access your assistant with hey Google, get hand free help for Google assistant, जो कि मैंने बताया। नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको नेक्स्ट का बटन मिल रहा है। आप जैसे ही उस पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपसे एग्री करने को बोलेगा, ये सब चीज़ें आपको उसको एग्री कर लेना है। एग्री करने के बाद जब आगे जाएंगे तो ओके गूगल जो वहाँ लिखा है आपको उसको रिवाइंड करना है। Okay Google, Hey Google, hey Google. तो आप देख रहे होंगे ये सब चीज़ें वहाँ पर जो लिखी आ रही थी आपको वही पढ़ के उनको अपनी अपनी वॉइस में बोलना है। और अब ये हो चुका है। और यहाँ पर आप देखेंगे your device can now recognise your voice when you say hey Google और ओके गूगल, और नीचे आपको कर देना है इसको फिनिश। जैसे ही फिनिश करेंगे और ये आपका ऑल डन हो चुका है और आपकी वॉइस असिस्टेंट यहाँ पर इनेबल हो चुका है। आप इसको not now भी कर सकते हैं, चाहे तो सेव भी कर सकते हैं। अब ये आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। आप चाहें तो यहाँ देखेंगे, आपको देखना हो या दोबारा आपको करना हो तो यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। और दोबारा अगर आपको आपकी वॉइस को थोड़ी चेंज हो गई है तो आप दोबारा से यहाँ से वॉइस मॉडल चेंज कर सकते हैं। अब दोस्तों ये हो चुका है। अब लाइक मुझे आपको इसी चीज़ का स्क्रीनशॉट लेना है, यहीं पर आपके सामने मैं देख के बताता हूँ। Hey Google take a screenshot. आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने कुछ भी नहीं करा, ऑटोमेटिक उसने खोला और खुद ही स्क्रीनशॉट ले लिया। ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप कुछ भी कर सकते हैं, जो उससे बोलेंगे वो ऑटोमेटिक वहाँ पर कर देगा। लाइक अब मैं आपसे बोल के दिखाता हूँ, hey Google open a Instagram. आप देखेंगे इंस्टाग्राम ऐप ओपन हो जाएगी। तो आप जैसा उसको बोलते जाएंगे, जो जो बोल सकते हैं वो सब चीज़ कर देंगे। आप देखिए तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको कुछ डेमो दिखाया, अब आपको और दिखा देता हूँ डेमो करके। Hey Google open my Facebook. आप देख सकते हैं जैसे ही मैं बोलते जाऊंगा वो सब चीज़ें कमांड वो एक्शन करता जाएगा पूरी तरह से। हे गूगल कॉल ब्रो। तो आप देखेंगे जैसे ही मैंने बोला ब्रो को कॉल लगाओ तो वो ऑटोमेटिक वो नंबर पूरे निकाल लिए और कौन से नंबर पे पूछ रहा है मुझसे तो वो ऑटोमेटिक कॉल लगाने के लिए बोल देगा। Hey Google open a setting. ये आप देख सकते हैं। मतलब आप चाहें जो चाहें वो उसको बोल सकते हैं। लाइक आपको यहाँ मोबाइल को साइलेंट करना है तो आप वो भी उसको बोल सकते हैं। Hey Google silent the phone. Like आपको अलार्म सेट करना है या कुछ भी आप यहाँ पर बोलेंगे hey Google set a alarm of five o'clock in early morning. Alarm आप देख सकते हैं सेट हो चुका है और आपको यहाँ नोटिफिकेशन भी आ गई होगी। आप जैसा उसको और भी बोलना चाहेंगे वो सब चीज़ें वहाँ पर सेव कर लेगा।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली रिप्लाई दूंगा दोस्तों। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।